पंजाब में खत्म होगी कला है कॉंग्रिस में जाखर की जगा हिंदू नेता को देख्ष बनाने पर जोर सिद्धू को भी मिलेगी अहम जिम्मा में रहें लोकसवा से अधीर रंचन का कट सकता है पत्ता धरूर या मनीश तिवारी हो सकते हैं लोकसवा में कॉंवरिस के नए नेता सोनिया गांधी लेंगी अक्शन उतर प्रदेश विदान सवाच चुनाफ की तैयारियों में जोटे सीम योगी आदितिनाथ आज करेंगे सुल्तान पूर का दोरा विकास कारेंगे समिक्षा किसानों संग करेंगे बात दिल्ली में किसानों की जमीन पर चला बोल डोसर मुआवजा लेने के बाद भी नहीं की थी जमीन खाली किसानों ने भी सरकार कुछ एतावनी दिल्ली में पानी की मुद्धे पर फिर्दर्शन बीजेपी नेता विजय गोयल करेंगे के जिवाल सरकार का विरोध घर के बाहर देंगे धरना दमान और दिव में कर लिया गया स्वापरती शर्टी का करण सभी को मिली वैक्सीन की पहली डोज दूसरा डोज देने की तैयारी श्रूब देश में महामारी की मामले घटे पिशले 24 खंटे में 43,071 केस मिले 955 मरीजों ने गवाई अपनी जान मौसम ने बदला अपना मिजाज उतर भारत में लूसे राहत दिली में आज भी बारिश के आसार रूस में बदली गई राश्ट्री सुरक्षा रणनी थी राश्ट्रपती विलाद मेर पुते ने भी मनजूरी अब देश में सुरक्षा घेरा बढ़ाई की सरकार नेपाल की नदियों ने बढ़ाई विहार की चिंता कई जिलों में जल प्रलै जैसी इस्थिती सरकार ने जारी किया अलर्ट जापान की राजधानी टोकियो में लेंड स्लाइड्स हाथ से में दो लोगों ने गवाई अपनी चान 20 लोगों के लापता होने की खबर बिटन में स्कूली बच्चों की खुराफात और अन्जूस से तयार कर रहे महमारी की फेक पॉजिटिव रिपोर्ट पुलिस ने पकड़ा अफगानिस्तान से अमेरिटी सैनेकों को वापस बुलाने का आधिस से जादा काम पूरा आज प्रत्रिया हो सकती है पूरी अफगानिस सैनेकों का होगा कबजा पैट्रोल फिर 35 पैसे प्रदी लीटर महना डिजल के काम भी बढ़े दिली में 100 रुपे के पाल जाने को तयार पैट्रोल महमारी में वर्क फ्रॉम होम से निजी जिन्दिगी हुई बेहाल सर्विस मिली चानकारी लोगों के घरों में बढ़े जगडे महमारी के बाद घरीलू फ्लाइट के यात्रियों की ट्रेवल प्लान में हुआ बड़ा बदलाव मेट्रो तु मेट्रो ट्रेवल पैटर्न फिर से शुरू SBI न अपने करोडों ग्रहकों को जारी किया अलर्ट आज दो घंटे तक काम नहीं करेगी बैंक की सर्विस इंटरनेट बैंकिंग योनो योनुलाइट यूपी आई सर्विस नहीं रहेगी उपलाब आसे सियालदह से मुंबई के बीच फिर दोड़ेंगे स्पेशल प्रेन यूपी भिहार के लोगों को होगा लाब यात्रियों को महमारी की नियमों का करना होगा पालत